Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज है 3 अक्टूबर और 3 अक्टूबर से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। भारत का राष्ट्रपति पुरस्कार पाने वाली पहली छात्रा कौन बन गई है? तो यह बन गई है कविता गोपाल। इनका नाम आपको ज़रूर याद रखना है क्योंकि यह अवार्ड पाने वाली यह पहली छात्रा बनी है। मैंने आप लोगों को हमेशा ही बताया है, जिस क्वेश्चन में भी पहला वर्ड जुड़ जाता है वह क्वेश्चन अपने आप में ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और पहली छात्रा बन गई है कविता गोपाल। और यह किस इंस्टीट्यूट से है? यह बिलोंग करती हैं आईआईटी मद्रास से। और आईआईटी मद्रास के 56 कॉन्वोकेशन में इन्हें अवार्ड दिया गया। और बात यहाँ पर आई है आईआईटी मद्रास की, तो आईआईटी मद्रास से रिलेटेड एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है, आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। इसी वर्ष यानी कि अप्रैल 2019 में एक रैंकिंग जारी की गई थी। उस रैंकिंग का नाम है एनआईआरएफ रैंकिंग, यानी कि national institute of ranking framework. और इसी रैंकिंग में आईआईटी मद्रास पहले स्थान पर रहा था। आईआईटी मद्रास पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर आईआईटी बैंगलोर और तीसरे स्थान पर रहा था आईआईटी दिल्ली। लेकिन आप लोगों को पहले स्थान की रैंकिंग याद रखनी है और पहले स्थान पर रहा था आईआईटी मद्रास। और मद्रास है कहाँ? तो मद्रास स्थित है तमिलनाडु में। और तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। और चेन्नई में किसका हेडक्वार्टर है? चेन्नई में हेडक्वार्टर है टीवीएस का। और टीवीएस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। तो इस तरह से आप चीज़ों को कनेक्ट करके याद रखिए, चीज़ें आप कभी नहीं भूलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किसे जी एन रामचंद्रन स्वर्ण पदक से सम्मानित किया है? और यह सम्मानित किए गए हैं प्रोफेसर अमिताभ चट्टोपाध्याय। अच्छा, इन्हें सम्मानित क्यों किया गया है? तो इन्हें बायोलॉजी, साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक्सीलेंसी के लिए यह अवार्ड दिया गया है। नाम क्या है? प्रोफेसर अमिताभ चट्टोपाध्याय। इन्हें अवार्ड दिया कहाँ गया? तो प्रोफेसर अमिताभ चट्टोपाध्याय को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। और कब सम्मानित किया गया? तो आप सभी जानते हैं, अभी हाल ही में 26 सितंबर को C S I R, C S I R का स्थापना दिवस मनाया गया और इसी के उपलक्ष्य में इन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। और बात यहाँ पर आई है सी एस आई आर की, यानी कि council of scientific and industrial research. इसकी स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1942 को। और इसके अध्यक्ष कौन है? तो सी एस आई आर के अध्यक्ष हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ये आप याद रखिएगा। और डायरेक्टर जनरल कौन है? शेखर सी मांडे इसके डायरेक्टर जनरल हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने लोगों को अंतरिक्ष की सैर कराकर वापस पृथ्वी तक लाने वाला नया स्पेसक्राफ्ट बनाया है? और यह बनाया है स्पेस एक्स ने। तो इसके बारे में जान लेते हैं। स्पेस एक्स की स्थापना हुई थी 6 मई 2002 को। इसका हेडक्वार्टर स्थित है कैलिफोर्निया में। और इसके सीईओ कौन है? तो एलन मस्क है स्पेस एक्स के फाउंडर और सीईओ। और इसे यदि हम करंट से रिलेट करें तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा, अभी कुछ समय पहले इजराइल का चंद्रयान मिशन फेल हो गया था, जिसका नाम क्या था? बेरेसेट। तो जो इजराइल का चंद्रयान मिशन फेल हुआ था उसकी लॉन्चिंग स्पेस एक्स के द्वारा ही की गई थी। और इसके मालिक कौन है? अभी मैंने बताया, एलन मस्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एस टी एस सी अधिनियम के अंतर्गत तुरंत गिरफ्तारी पर रोक लगाने के फैसले को वापस ले लिया है? और यह वापस ले लिया है सुप्रीम कोर्ट ने। तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना में कंफ्यूजन होता है तो मैं आपको बता दूं, वैसे तो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना 1937 में हुई थी, लेकिन तब इसे भारत के संघीय न्यायालय के रूप में जाना जाता था। लेकिन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के रूप में इसकी स्थापना हुई 28 जनवरी 1950 को। इसका मुख्यालय स्थित है दिल्ली में। सबसे इंपॉर्टेंट है सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो मुख्य न्यायाधीश प्रेजेंट टाइम के कौन है? रंजन गोगोई जी। इनका नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महात्मा गांधी जी की जयंती के मौके पर कितने रुपए का स्मारक सिक्का लॉन्च किया गया है? तो यह लॉन्च किया गया है डेढ़ सौ रुपये का। डेढ़ सौ का सिक्का लॉन्च किया गया है, स्मारक सिक्का, क्योंकि आप सभी जानते हैं 2 अक्टूबर यानी कि कल ही महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती मनाई गई और इसी के मौके पर डेढ़ सौ का स्मारक सिक्का लॉन्च किया गया। किसके द्वारा? नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। और कहाँ से लॉन्च किया गया? तो यह डेढ़ सौ का सिक्का लॉन्च किया गया अहमदाबाद से, गुजरात के अहमदाबाद से। और अहमदाबाद से आप लोगों को क्या याद आता है? कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था कि विश्व का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, इसका निर्माण कहाँ हुआ है? अहमदाबाद में ही। ये आप याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है। और पिछले ही वर्ष यानी कि दिसंबर 2018 में केंद्र सरकार के द्वारा पचहत्तर रुपये का नया सिक्का जारी करने की घोषणा की गई थी। और यह क्यों की गई थी? तो इसके पीछे की एक स्टोरी है, कई बार मैंने आप लोग बताया है। आप सभी जानते हैं 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस कहाँ गए थे? अंडमान निकोबार। और यहाँ जाकर इन्होंने भारतीय झंडा फहराया था, जिसके 75 वर्ष पूर्ण कब हुए थे? 2018 में। और इसी 75 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में केंद्र सरकार के द्वारा पचहत्तर रुपए का नया सिक्का जारी करने की घोषणा की गई थी और इसी उपलक्ष्य पर तीन द्वीपों के नाम भी बदले गए थे।
उन तीन द्वीपों के नाम क्या क्या है? नील द्वीप, रॉस द्वीप और हैवलॉक द्वीप, जिसमें कि नील द्वीप का नाम बदलकर कर दिया गया है शहीद द्वीप, रॉस द्वीप का नाम बदलकर कर दिया गया सुभाष चंद्र बोस द्वीप, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप, और हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर कर दिया गया स्वराज द्वीप। तो इन तीनों द्वीपों का नाम आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस महिला क्रिकेटर ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वाधिक रन यानी कि हाईएस्ट रन बनाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है? और यह बना दिया है एलिसा हेली ने। और एलिसा हेली किस कंट्री से बिलोंग करती हैं? यह बिलोंग करती है ऑस्ट्रेलिया से। और इन्होंने किन का रिकॉर्ड तोड़ा है? इन्होंने मेग लेनिंग का रिकॉर्ड तोड़ा है और मेग लेनिंग भी ऑस्ट्रेलिया से ही बिलोंग करती हैं। और बात यहाँ पर आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। करेंसी क्या है? डॉलर। और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Scott Morrison. और भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक एक्सरसाइज होती है जिसका नाम क्या है? ऑसिनडेक्स। इसका नाम आप याद रखिएगा। और बात यहाँ पर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की की जा रही है, तो यदि आप करंट से रिलेट करें तो भारत की जो मिताली राज है, इन्होंने कुछ समय पहले ही टी ट्वेंटी से संन्यास लेने की घोषणा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की सबसे बड़ी चरखा मेड ऑफ वेस्ट प्लास्टिक, इसका उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया है हमारी टेक्सटाइल मिनिस्टर स्मृति ईरानी ने। और कहाँ किया है? तो नोएडा में भारत के सबसे बड़े चरखे का उद्घाटन किया गया है। अब यह एक टर्म लिखा है मेड ऑफ वेस्ट प्लास्टिक, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि ये जो सबसे बड़ा चरखा है यह पूरी तरह से प्लास्टिक के कचरे से तैयार किया गया है, जिसका वजन कितना है? 1250 किलोग्राम। तो 1250 किलोग्राम यूज़ किए गए प्लास्टिक से बना है यह सबसे बड़ा चरखा। और लॉन्च किसने किया है, यानी कि उद्घाटन स्मृति ईरानी ने। और स्मृति ईरानी, इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है? अमेठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पूरी तरह से विद्युतीकृत राज्य कौन बन गया है? और यह बन गया है तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। और हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा हुआ है? मूसी नदी के किनारे। और बात यहाँ पर तेलंगाना की की जा रही है, तो इसे यदि आप करंट से रिलेट करें तो मैंने आप लोगों को बताया था कि तेलंगाना ने कुछ समय पहले ही वर्ष 2020 को यानी कि 2020 को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ईयर घोषित किया है। किसने? तेलंगाना ने। और अभी तेलंगाना ने कुछ समय पहले ही अपने राज्य के पहले फूड पार्क का भी उद्घाटन किया है। यह भारत का पहला नहीं है, तेलंगाना का है। तो तेलंगाना के पहले फूड पार्क का उद्घाटन किया गया था तेलंगाना के ही लक्कमपल्ली गांव में, ये आप याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अब तक की सबसे बड़ी एयरक्राफ्ट कैरियर ड्राई डॉक नामक डॉग का, सॉरी यहाँ डॉग लिखा है, ये डॉग होगा, तो इस डॉग का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इस डॉग का उद्घाटन किया गया है मुंबई में। और मुंबई में इसका उद्घाटन किया किसने है? इसका उद्घाटन किया गया राजनाथ सिंह जी के द्वारा। और राजनाथ सिंह जी हैं कौन? यह भारत के प्रेजेंट टाइम के रक्षा मंत्री हैं। और इनका निर्वाचन क्षेत्र क्या है? इनका निर्वाचन क्षेत्र है लखनऊ, जो कि गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। यह आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और यदि आप राजनाथ सिंह जी के नाम को करंट से रिलेट करें तो मैंने आप लोगों को दो दिन पहले ही बताया था कि तेजस विमान उड़ाने वाले भारत के पहले रक्षा मंत्री बन गए हैं राजनाथ सिंह जी, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यह क्वेश्चन मैंने रिवीजन के फॉर्मेट में रखा है। और भारत के नए वित्त सचिव कौन बन गए हैं? राजीव कुमार। और हमारी वित्त मंत्री कौन है? तो प्रेजेंट टाइम की हमारी वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमण जी, और यह स्वतंत्र भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री है। इनका निर्वाचन क्षेत्र है कर्नाटक। कर्नाटक से यह राज्यसभा सांसद है, याद रखिएगा। और हमारे प्रेजेंट टाइम के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में S A F F under eighteen football championship यह किस देश ने जीती है? तो यह जीत ली है अपने देश भारत ने। भारत ने बांग्लादेश को हराकर यह खिताब अपने नाम किया और इस चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था नेपाल के काठमांडू में। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में गांधी फिल्म महोत्सव इसका आयोजन कहाँ किया गया? इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और मैं आप लोगों को पिछले तीन दिन से बता रही हूँ कि Online Study Point की तरफ से आप लोगों को ढाई सौ करंट अफेयर की एक PDF मिलने वाली है, जिसमें सितंबर माह के top 250 most important current affair select किए गए हैं और उसे सेम उसी फॉर्मेट में आप लोगों को अवेलेबल कराया जाएगा जिस फॉर्मेट में आप लोगों को क्लास में पढ़ाया जाता है डिटेलिंग के साथ विथ एक्स्ट्रा फैक्ट। और ये PDF आप लोगों को कल मॉर्निंग की करंट अफेयर की क्लास में मिल जाएगी। आप लोगों को एक लिंक प्रोवाइड कराई जाएगी जिसके थ्रू आप यह PDF Download कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.